जिस्पूर जीले के गुलु गाउं में बहुत बड़ा हाइडरो पावर बनानी की योजना है जिसमें इब नदी और पहाड के बीच बहुत बड़ा बांध बनाया जाएगा जिससे गुलु गाउं और उसके आसपास स्थित कई गाउं डूबने की संभावना है बांध बनने से चुया राम सहीत कई लोगों को अपना जमीन से हाथ धोना पड़ेगा मैं इस वीडियो को इसलिए बनाना चाहती हूँ क्योंकि मैं भी इसी समुदाय से हूँ और मेरे साथ भी ये समस्या हो सकती है इसलिए मैं चाहती हूँ कि ये बांध नहीं बनना चाहिए मैं रंजीता ये मेरे समुदाय तो बतर ये हो गया कि यहां पर हमारा राज है अब चाहे मुख्यमंत्री जी आजाए और चाहे किलेक्टर साहँ आजाए यहां पर तो हमारा राज है इस आपका जो काम है पूरा पानी के डूर छेतर में है ये मेरा पनाया हूँ नक्सा नहीं है हमने सासंसी इस नक्सा पो लिया है कंपनी में अपने विभागेंजे आप बार में अपना अपना जाब भूड लीजेगा कि आप कहां दुबेंगे कहां मारेंगे कहां बचेंगे कंपनी के लोगों ने खुद कहा है कंपनी के इंजिनियर्म ने खुद हमें कहा है कि संना तक पानी तक जमाव हैगा तो आपका अपना के दर लीजे संना के नीचे जो लोग है दूबने के तयाब हो जाएगी गुल्लू कर नाम से बनो थिक दूमे टूली में हाइडरो पावर प्रोजेक्ट डेम तो दूमे टूली में बंधा थिक बंधाई तो इकर में कम से कम मोरो आत्मा गवाह देल और मोरो देखोल हिसाब से कि संना से आगे होईल पान्रापाट उतना तक कर पानी जई अलोरी पाटिया और रिमने यह पहले जई अद दूसरा में पहुँचे पनरापाट तक पानी यह निश्चित गारांटी है कि मैं इस वीडियो को इसलिए बनाना चाहती हूँ कि यह पांज ना बने क्योंकि यह बांध बनेगा तो कई गाऊं के लोग विस्थापित हो जाएंगे और बे घर हो जाएंगे मैं इस वीडियो को देखने वाले लोगों से अपील करती हूँ कि वे हमारे जीले के कलेक्टर को 094, 077, 48, 805 पर कोल करें और उन पर दबाव बनाएं मैं रंजीता जीला जस्पूर, 36 गड़ से इंडिया अनहर्ड के लिए